सादत हसन मंटो दी कहाणी बांच दा अगला हिस्सा हुदा जाने उन्हें किस कहाणी दे बारे में थो पुछिया से मैंनू अपनियां सब कहाणीयां याद नहीं खास तोरते होता बिल्कुल याद नहीं जो रुमांचे खान मैं अपनी जिंदगे चु बहुत काट ओरता नू मिले आहां ओ कहाणीयां जो मैं औरता दे बारे लिखिया हन या ता किसे खास जरूरत दे मात हैत लिखियां गयां या महस दिमागी या शी लई मेरियां जियां कहाणीयां चकियों जो सादगी नहीं है इसलिए मैं कदे उना दे बाड़े गौर नहीं किता। इखास तब के दिया औरता मेरी नजर चाहिया हां। उना दे बारे में कुछ कहाणियां लिखिया हां। पर Nowadays uncles नहीं। उने जिस कहाणी दा जिकर किता असी यो यकीन निन कोई हेटले दरजे दा रुमांस सी पुछ और कहां एसलिए मैं कहना शुरू कीता मुहबधियां उन्जटां बहुत सारीयां किसमा साधे बाप दादा ब्यान कार गई हन। मैं समयदा के महबद चाहे मुलतांच होए या साइबेरिया दे, बर फील मैदाना चा, सर्दियांच प्यादा होए या गर्मिया विच, अमीर दे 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 दिलच प्यादा होए या गरीब दे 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 कि तरहां होंदा है ए जुदा गाल है कि साइधा बेगम हस्काल च बच्चा जणे ते राजकुमारी जंगल वेच उला मुहम्मद देलच पंगण मुहबद पैदा कार दे ते नटवर लाल दे देलच कोई राणी जिस तरहां कई बच्चे वक्त तो पहलां पैदा हुंदे हां क्लीफ देखे पैदा हुंदे है जिस तरह औरतां दा हमल डिख जान दा उसे तरह मुहबद भी डिख जान दी है बाज दफ़ा बांच पन पैदा हो जान दा है एदर भी तो अनौज आदमी नजर आउंगे जो मुहबद करन दे मामले जो बांच हन दा मतलब यह नहीं कि मु कर सकता जिस तरह औरत अपने जिस्मानी नुक्साँदे कारण बिख्चे पैदा करने काबल नहीं रण दी उसे तरह यह लोक कुछ रूहानी नुक्साँदी वजा नाल किसे दे दे दिल ची도 मुह बढ़ा करन दी ताकत नहीं राख दे मुह बशाथ क्ध मावी हो सकते मैं त आंग तान दिल्चस्प लग ओर जर्यात रिए सान इसलिए मैं उस वल वेखे बीना लेक्च्टर दिन्दा जा रहे हैं कि आए तुझ मैं उस वल तयान दिता तो पार ख़या थे अपनी ख्याला गुम उप ओ गया जो तो दूरों किसी मोटर दा हॉट्षान वजिया ता तुसी यह दसों में की किया प्रन्तु मैं खामोश रहा उन्हों मौका देता कि अपनी वजनी ख्याल दिमाग विच्छों चटक दवे उक कुछ देर सोचदा रहा उस्ते बाद उन्हें फेर किया तुसी बिल्कुल ठीक फर्माया प्रन्तु खेर चड़ो इस किसे मैं नू अर्ज कर रहा सी कि कई आदमी वी मुहबब दे मामले च बांज हुन देया यानि उनना दे देल च मुहबब करन दी खाइश ता मौजूद हुन दी है पर उनना दी एक खाइश कदे पूरी नहीं हुन दी मैं समय दाएस बांज पंदा सबाब रोहानी नुकसन तोड़ा की ख गोरवी जर्द पह गया है जो में उनने को पूत वेख लेया होगी इत अब दीली उदे अंदर इननी जल्दी पैदा होई कि मैं कबरा के उनुप पुछेया ख्यारियत है तुसी बिमार हो नहीं ता नहीं ता उदी परेशानी होर भी ज्यादा होगी मैंनु कोई बिमारी ब दर्द हो रहे है मेरा ख्याल है तोनु कार चले जाना चाहिए आओ मैं तोनु छाड़ा मां नहीं मैं चला जाओंगा पर मैं बिमार नहीं है कदे-कदे मेरे देल चे ममूली जया दर्द पैदा हो जान दे शैदो ही होगी मैं होने ठीक हो जांगा तुसी अपनी गाल जारी रखो मैं थोड़ी दे चुप रहा क्योंकि अजय हालत विच नहीं सी के मेरी गाल गौर नाल सुन सकता प्रंतु जदो ने जोर पाया तो मैं कहना शुरू कीता मैं तो अड़े तो ये पुछ रहा सी कि उना लोकां दे बारे तो अढ़ा की क्याल है जो मोहबत करन दे मामले मैं जय बंदे आंदे जजबियां थे उना दियां अंदरूनी कैफियत दा अंदाजा नहीं लगा सकता पन्तु जदो मैं उस बंज औरत बारे सोच दां जो सिर्फ एकती जहां पुत्तर हासल करन ली दौामा मंग दिये खुदा दे हज़ूर्च गड़ गड़ां दिये ति जदों तो कुछ नहीं मिलदा ते टूने टोटके आंच अपना मकसद पाल दिये शमशाना तो राख लें दिये कई की रात तांज जाक की सादू आंदे दसे मंतर पड़ दिये मनता मं दिये चड़ावे चड़ां दिये ता मैं ख्याल करदां कि उस आदमी दिवी यही हालत ह संदी होएगी जो महब्बते मामले जो बांज होगे अजय लोक वाकाई हम दर्दी दे काबल हन मैं नवन्ने लोकां उते उन्ना रैमनी आउंदा जिनना इना लोकां उते आउंदे उन्हें उधी आखां चत्रू आ गए उठुक निगल के अचानक उठ खड़ा होया थे पर उन्तु मेरेवल वेखे बिनाओने उन्न अल्विदा चोना के हाथे चला गया दूजी वार उसनाल मेरी मुलाकात फिर अपोलो बंदर ते हुई मैं सेर दा आद भी नहीं है पर उस जमानेच हर शाम अपोलो बंदर जाना मेरा दस्तूर हो गया से एक मिने दे बाद जदो मै आगरे दे एक शायर ने एक लम्मा चोड़ा खत लिखिया जिस विच उन्हें नहायती लाल्ची तार उते है पोलो बंदर ते उते जमा होन वालियां परियां दा जिकर कीता ते मैं नू इस लिहाज नाल बहुत खुश किसमत किया कि मैं बंबई चां ता पोलो बंदर मेरी दिल्चस्पी हमेशा ले फना हो गई उन जदों कदे कोई मैंनो आपोलो बंदर जाननू केंदा है तो मैंनो आगरे दे शायर दा खात याद आ जान दे मेरी तबियत मतला जान दी है तंतु मैं उस जमाने दा जिकर का रहे हैं जदो खत मैंनो नहीं मिले आ सी मैं हर रोज ज आके शामनो एपोलो बंदर दे उस बैंचते बैठ्या गरदा सी जिस्ते उस पासे कई आदमी चंपी वाले आंकोडो अपनी खोपडियांदी मुरम्मत कराऊंदे रहां देसा दिन पूरी तर अंटाल चुके आ सी उजाले दा कोई निशान बाकी नहीं रहा सी अक्तूबर दी गर्मीज कमी नहीं होई सी हावा चाल रही सी ठक्के होई मुसाफर दी तर स्यार करन वाले आंदी पेड जियादा सी मेरे पिछे मोटरां ही मोटरां खडियां सान बैंचुई सब दे सब परे होई सान जित्थे बैठ्या करदा सी ओथे दो गालरी एक गुजराती ते एक पार्सी ना जाने कदोंदे जम्में बैठे सन दो में गुजराती बोलदे सन पर डड़ लें जे बिच पार्सी दी अवास्ट दो सोर शन वो कदे ब्रीक सोर्च गळ करदा कदे मोट्वे सोर्च ते जन्दों दो में तेजी नाल बोलणा शुरू करदें दे ता जे आ उन्हों बिला ना सकया प्रंटू जदोंने में वेख्यात वो दिया नजरा एहल हो गया ज्यानु वोचीज मिलगी हुए जी ती उन्हों तलाश सी कोई बैंच खाली ने शी इसलिए में नुकिए तेरे नल बहुत देर देदे बाद मुलाकात होई चलो सामने रेस्टूरांच बैठ दिया, यह थे कोई बैंच खाली नहीं, उन्हें रस्मी तोर दे कुछ गलां की तिया, मेरे नल टोर प्यार, कुछ गजांदा फासला तै करन्तोबाद, आसी दोएं, रेस्ट्रेंच, बैंट दिया, कुर्सियां ते बैठ गई, स्यादा ओर्डर दे के मैं उस वाल सिगर सिगरेट पेनी चाड़ देओ, यह कर तुसी अजया नहीं कर सकते, तो चंगी सिगरेट पिया करो, मिसाल देता और ते पांसो पच्वण जा, इसली मैं डॉक्टर दे कैन दे मुताबक ए टेनों से शाम खरी दिया सी, उन्हें डबे वाल गौर नल वेख्या, फिर मेरी वाल नजरां उठाईया, कुछ कहना चाहिए, आपर चुपरेया, मैं हस पिया, तुसी यह न समझना के मैं तो अडे कैन ते सिगरेट पियनी शुरू किती है, इतफाक दी गल है, कि आज मैंनों भी डॉक्टर रोल कर दे कोल जाना पिया, क्योंकि कुछ दिना तो मेरी सीने चे द गी है, इसलिए मैं फॉरन जेप जो नुस्खा कटिया, जो डॉक्टर अरॉल कर ने मैंनों लिखे देता सी, एक आगज मेज ते मैं उदे सामने रख देता, एबारत मेरे को लो पड़ी दानी जान दी, पर जिया लगदा है कि डॉक्टर साब ने विटामन दा, सारा खान द जबाने इस नुस्खेच जमा कर देता है, उस कागस उनु जे सोते उबरे हुए काले अखरांच डॉक्टर अरूल कर दार नाम ते पता लिखे होया सी, ते तरीख भी लिखी सी, उने चोर निगाहा नाल वेख्या, ते ओ बेचेनी जो देचेरे ते पैदा हो गई सी, फॉर नहीं मिलदा, कम जियादा कर दे हैं, प्रन्तु मजदूरी बहुत काट मिलदी है, इस तो बात चाहा आगी ते दुझी अंगल्ला शुरू होगी हैं, पहली मुलाका ते इस मुलाका चे शायद टाइमे ने दा फासला सी, उदे चेरे दा रंग पहला नालो जियादा पीला स अखांदे गिर्द काड़े केरे बन रहे सान, उन्हों शायद कोई तकलीफ सी, जिदा एसास उन्हों हर वक्त रहनदा सी, क्योंके गल्लां करदे करदे कई वहरो रुक जानदा, उदे होठां विचो आप मोहारे आ निकल जानदे, जे कर हसंदी कोशिश भी करदा, तो उद आप चल्दा